आज संसद में दिली में अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग के अधिकार से जुड़ा हुआ बिल पेश किया जा सकता है सरकार दिली से जुड़ा बिल पेश करने की तैयारी में नजर आ रही है आपको बता दें, Government of NCDD संशोधन बिल आज पेश हो सकता है और इस बिल को लेकर एक तरफ जहां सरकार की तैयारी पूरी है वहीं विपक्षी गडबंधन इंडिया भी कमरकस कर तैयार तो दिली में अफसरों के ट्रांस्टर पोस्टिंग वाला ये बिल आज सदन में पेश किया जा सकता है सुप्रम कोड के फैस्टेक पर इस पूरे मामले पर सरकार की तरफ से अध्यादेश लाया गया था और अब उसी अध्यादेश को खानूनी जामा पहनाने के लिए आज सरकार की तैयारी है बहुत मुम्किन है आज ही ये बिल सदन में रखा जाए तो आज पेश हो सकता है दिल्ली से जुड़ा ये बिल अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग वाला ये बिल है सुप्रम कोड ने फैस्टा सुनाया था अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग की जिम्मिदारी तैय करने का हक दिल्ली सरकार को दिया था उसी को पलटते हुए केंद्र सरकार की तरफ से अध्यादेश लाया गया था और जैसा की नियम है अध्यादेश लाया जाता है और जैसे ही सदन का सत्र शुरू होता है तो फिर उसे खानून के तौर पर सदन से पास कराना होता है उसी के तहट सरकार अध्यादेश को खानूनी जामा पहनाने के लिए बिल के रूप में सदन में रखने की तैयारी में और बहुत मुम्किन की आज ही इस बिल को सदन में रखा जाए तो एक तरफ सरकार की तयारी है, दूसरी तरफ विपक्ष की तयारी है एस वक्त की बड़ी कबर आपको बताता है, आम आद्मी पार्टी ने विप जारी किया है इस वक्त की बड़ी ख़बर आम आद्मी पार्टी की तरफ से विप जारी कर दिया गया है अपने सभी राज्यसभास संसदों के लिए आम आद्मी पार्टी ने विप जारी किया है 31 जुलाई से लेकर 4 अगस्त तक सदन में मौजूद रहे ये विप में कहा गया है 31 जुलाई से लेकर 4 अगस्त मतलब ये पूरा हफ्ता आज 31 जुलाई की तारिक है सोंबार है और 4 अगस्त मतलब शुक्रवार तक इस पूरे हफ्ते अपने राज्यसभास संसदों को सदन में मौजूद रहने के लिए विप आम आदमी पार्टी की तरफ से जारी कर दिया गया है और इस विप को इसी रूप पे देखा जा रहा है कि जहां एक तरफ सरकार की पूरी तैयारी है दिली के मामले में बिल लाने की उसी के लिए अपनी रणनीती को धार देते हुए यहां पर आम आदमी पार्टी नजर आ रही है अपने सांसेदों के लिए विप जारी कर दिया गया है हम सीधे आपको लेकर चलते हैं मेरे साथ मेरे सायोगी नीरश पांडे इस वक्त मौझूद है जरा जानते हैं नीरश पांडे से कितनी गुंजाईश बताई जा रही है कि आज ही दिल्ली वाला बिल जो है वो सदन में रखा जाए इसको लेकर क्या जानकारी सामने आ रहे नीरश रूमाना देखिए मेरी जानकारी है उसका अंसाथ जो हमारे सोच्छिस बता रहे है दिल्ली का बिल आज ही पाल्यमेंट में सेज़ किया जाएका लोगत वामने चेज़ किया जाएका यह अलग बात है कि जो आज घ्रिश्टा बिजनेस है उसमें आज ये बिल लिश्ट नहीं किया गया है लेकिन इसके बावजूर सरकार इसको इंटर्टीज कर सकती है दिल्ली वाले इस बिल को लेकर समाल पूछा गया तो उनकी तरफ से क्या कहा गया जा रही है सुनिये पहले तो सुना आपने ग्रेमंत्री अमिच्शा उनसे सवाल पूछा गया जरा आज दिल्ली वाला बिल है और अमिच्शा की तरफ से कहा गया पेश होगा मतलब बहुत मुम्किन नीरच पांडे जिस बात का जिक्राब कर रहे थे कि आज ही दिल्ली वाला ये बिल सदन में रखा जाएगा नीरच जी बिल्कुल मैं आपको बता दूं कि जब ग्रे मंत्री अमिशा जब निकल रहे थे तो कही पत्रकारों ने यह बात पूछी कि सरकार इसको इंट्रड्यूस कर सकती है मैंने पहले ही कहा कि लिष्ट आप बिजनस में यह लिष्ट नहीं है तो कि बिजनस में लेकिन लेकिन बिष्ट के पाद नियम है तो कभी बी किसी बी समय इंस्पेसल मेंशन ला सकते हैं तो दिल्ली का बिल का ब्राइग का दिन इस बात कि चैर्चा थी पहले भी यह बात पूहीती कि मंदे को यह आ सकता है पहले भी ये बाद सरकार के सोर्सस से हमें जानकारी मिली थी कि मंडे को इसे पेश किया जा सकता है तो किसी भी समय आज इसको इंट्रोड्यूस किया जा सकता है और शायद यही वज़े है कि विपक्ष भी अपनी रणनीती को इस बिल के विरोध में धार देता हुआ नजर आ रहा है यह कह सकते हैं यह एक लिटमस टेस्ट भी है क्योंकि अगर आप ने अविश्वास प्रस्ताओं लाया है और एक बहुत महत्पूर्ण बिल सामने आ रहा है तो इसी में पता चल जाएगा कि सरकार के पास समर्थन है मत है कि नहीं मत है उनके पास विस्वास है कि नहीं तो अविस्वास प्रस्ताओं का एक तरह से गया सकते हैं कि सेमी परिक्षण तो आज ही हो जाएगा अगर यह बिल इंटोड्यूस होता है और सरकार के पास सयोगी दलों का भी बहुत भरपूर सयोग है तो यह कह सकते हैं कि सरकार तू थर्ड मिजूर्टी के साथ लोग समा में अपना बहुवत सिद्ध करते हैं और आज जब यह बिल पेस होगा तो उस समय विपक्ष भले कुछ हल्ला करे लेकिन बिल के समय यह पता चल जाएगा कि आविस्त्वास प्रस्ताव की असली तस्वीर क्या होने वाली है आप रहेए मेरे साथ में लोटोंगो आपके पास इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम है जगविंदर पठियाल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट 17 जुलाई से सोबवार से शुक्वार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी न्यूज पर आपको रखे आगे